हेलो एवरीवन, मेरा नाम शिवांग है और आज हम बात करने वाले हैं एक नए बिजनेस आइडिया के बारे में, जो कि है car washing का business. इस बिजनेस के बारे में बात करने से पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि एक्चुअल में car washing business कहते किसको हैं। car washing business, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, car washing, वाशिंग मतलब धुलना, कार को धुलना, मतलब कि कार या बाइक की लॉन्ग लाइफ को बढ़ाने के लिए, उसको मेंटेन करने के लिए हमको उसको साफ़ सुथरा रखना होता है, जिससे कि हमारी कार या फिर बाइक वेल मेंटेन्ड हो सके। और इसी काम को करने वाले बिजनेसेस को हम लोग car washing या फिर बाइक वाशिंग business कहते हैं। पूरे वर्ल्ड में car washing की जो मार्केट साइज है वो लगभग है उनतीस दशमलव तीन बिलियन डॉलर की है। तो इस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस बिजनेस में कितनी हाई अपॉर्चुनिटी है। अगर आप भी car washing का business शुरू करना चाहते हैं तो आपको भी कुछ रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ेंगी, जो कि हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। जैसे कि इस बिजनेस को ओपन करने के लिए आपको कौन-कौन से लाइसेंसेस की ज़रूरत होगी, साथ ही साथ इस बिजनेस में कितना प्रॉफिट होने वाला और इस बिजनेस में इन्वेस्टमेंट कितना लगेगा और आप अपने बिजनेस की मार्केटिंग कैसे करोगे, इन सभी चीज़ों पर हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। तो अब हम बात करते हैं car washing business कैसे शुरू करें। Step number one, business model. आपको पहले ये डिसाइड करना होगा कि आपका टाइप ऑफ बिजनेस क्या है। टाइप ऑफ बिजनेस मतलब बी टू बी है या फिर बी टू सी है, मतलब कि आपके बिजनेस का टाइप बिजनेस टू बिजनेस होने वाला है या फिर बिजनेस टू डायरेक्ट कंज्यूमर होने वाला है, मतलब कि आप अपनी सर्विसेज किसके लिए प्रोवाइड करने वाले हो, ये आपको डिसाइड करना होगा। उसके बाद size of the business model, मतलब कि आपको अपने बिजनेस का साइज डिसाइड करना है कि आपको इस बिजनेस को स्मॉल लेवल पर स्टार्ट करना है या फिर मीडियम लेवल पर या फिर एक बड़े लेवल पर स्टार्ट करना है। इसको डिसीजन लेने के बाद आपको इस बिजनेस में कितना कैपिटल लग सकता है, मतलब कितना इन्वेस्टमेंट लग सकता है, उसका एक रफ बजट आपको रेडी करके रखना होगा। साथ ही साथ आपको ये भी डिसाइड करना है कि आप इस बिजनेस का ओनरशिप क्या रखने वाले हो, मतलब कि पार्टनरशिप या फिर कोई प्राइवेट कंपनी या फिर लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी क्या रखने वाले हो। बिजनेस मॉडल डिसाइड करने के बाद अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पर। हमारा नेक्स्ट स्टेप है मार्केट रिसर्च। हमको ये डिसाइड करना होगा कि हमारे बिजनेस की जो टारगेट ऑडियंस है वो कौन सी है, मतलब कि उनका एज क्या होगा, उनकी जेंडर क्या होगी। हमको ये रिसर्च करना होगा कि हम जो भी सर्विस प्रोवाइड करने वाले हैं वो कौन सी ऑडियंस को प्रोवाइड करने वाले हैं, क्या वो उनका जेंडर कौन सा है, उनका एज ग्रुप कौन सा है, इन सभी बातों पर हमको गौर से ध्यान देना होगा। उसके बाद हमको अपने कॉम्पिटिटर को भी एनालाइज करना होगा, जैसे कि हमारे एरिया में कितने ज़्यादा कॉम्पिटिटर हैं, उन सभी के बिजनेस के प्राइस लिस्ट चेकआउट करने होंगे, जिससे कि हमको ये अंदाज़ा हो जाएगा कि हमें भी क्या प्राइस लिस्ट रखना होगा। साथ ही साथ हमको अपने कंपटीटर की एक्सटीरियर और इंटीरियर पे ज़्यादा ध्यान देना होगा, जिससे कि हमको ये अंदाज़ा हो सकता है कि या फिर हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम अपने आउटलेट का इंटीरियर और एक्सटीरियर कैसे डिज़ाइन कर सकें। तो ये हो गई बात मार्केट रिसर्च से रिलेटेड। अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पर। हमारा नेक्स्ट स्टेप है raise money to start this business. इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए आपको कितने पैसे की ज़रूरत पड़ेगी।
आप वो पैसे कहाँ से अरेंज करोगे? देखो, पैसे अरेंज करने के लिए दो तरीके होते हैं, एक तो डेप्ट, दूसरा होता है इक्विटी। डेप्ट डेप्ट का मतलब होता है उधारी, जैसे कि हम किसी अपने फ्रेंड या फैमिली मेम्बर से पैसे लेकर अपने बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर लोन लेकर अपने बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर कोई चीज़ गिरवी या फिर मॉर्गेज रख कर अपने बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये सभी फंड को हम लोग कहते हैं डेप्ट। और सेकंड होता है इक्विटी। इक्विटी में क्या होता है, हमारे बिजनेस की शेयर इक्विटी के रूप में हम अपने इन्वेस्टर या फिर अपने पार्टनर को दे देते हैं, जिसके बदले हमको फंड मिलता है, जिससे कि हम अपने बिजनेस को और भी ज़्यादा रन कर सकें। मतलब कि इक्विटी वो तरीका है जिससे कि हम अपने बिजनेस के लिए फंड रेज कर सकते हैं। जैसे कि हो गया पार्टनरशिप और इन्वेस्टर। पार्टनरशिप क्या करता है, देखो पार्टनरशिप वो बंदा होता है जो कि आपके साथ मिलकर आपके बिजनेस में फंड भी लगाता है, वो ऑपरेट भी करता है, वो रिस्पॉन्सिबल भी होता है। लेकिन इन्वेस्टर क्या होता है, इन्वेस्टर वो व्यक्ति होता है जो कि आपके बिजनेस मॉडल को समझकर उसमें पैसे इन्वेस्ट करता है, साथ ही साथ उसके बदले वो कुछ शेयर आपसे लेता है, आपकी कंपनी के कुछ इक्विटी उसके पास रहती है। तो ये दो तरीके हैं जिसकी मदद से हर कोई या फिर कोई भी एंटरप्रेन्योर अपने बिजनेस के लिए फंड रेज कर सकता है। तो ये हो गई बात raise money to start this business. अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पर। हमारा नेक्स्ट स्टेप है लोकेशन फॉर your office. देखो, जब भी हम अपनी आउटलेट डिसाइड करते हैं तो हमको ये डिसीजन लेना होगा कि हमारा जो आउटलेट होने वाला है, जिस भी लोकेशन पर हम अपना ऑफिस खोलने वाले हैं, क्या वो टारगेट ऑडियंस के पास है, क्या वहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस अवेलेबल है या नहीं। साथ ही साथ हमको ये भी चेकआउट करना होगा कि क्या वो मार्केट प्लेस में है या नहीं। कुल मिला जुला कर आपके बिजनेस का जो ऑफिस का लोकेशन होना चाहिए वो टोटली प्राइम लोकेशन होना चाहिए, जिससे कि आपकी सेल हाई हो सके। तो ये होगी बात लोकेशन से रिलेटेड। अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पर। अब हम बात करने वाले हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में। देखो, इंफ्रास्ट्रक्चर, जब हम लोकेशन डिसाइड कर लेते हैं उसके बाद हम अपने ऑफिस के लिए रूम सेटअप करने वाले हैं, मतलब रूम ढूंढने वाले हैं जो कि स्पेसियस होना चाहिए, साथ ही साथ वहाँ पे वेंटिलेशन फैसिलिटी होनी चाहिए और वहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई, साथ ही साथ ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी भी होनी चाहिए। ये सब कुछ बेसिक कॉमन फैसिलिटी हैं जो कि आपको मिलनी चाहिए जब आप अपने लोकेशन पर अपने ऑफिस का इंफ्रास्ट्रक्चर डिसाइड करने वाले हो। तो, तो ये हो गई बात इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड। अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पर, रिक्रूटिंग स्टाफ मेंबर। इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए आपको दो वर्कर की जरूरत होगी जिनके पास मैनर्स अच्छे हों, साथ ही साथ वो ट्रेंड होना चाहिए इस सर्विस में। जैसे अगर धुलाई सेंटर है तो उसको धुलना उलना आना चाहिए, ठीक है ना, और वो अपने कस्टमर को एक अच्छी कस्टमर सर्विस का एक्सपीरियंस दे सके, जिससे कि आपके कंपनी या फिर आपके सर्विस की या फिर आपके बिजनेस की वैल्यू बढ़ सके। तो ये हो गई बात रिक्रूटिंग स्टाफ से रिलेटेड। अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पर, लाइसेंस एंड रजिस्ट्रेशन। जब आप अपने बिजनेस का ओनरशिप डिसाइड करते हैं तब आपको अपने बिजनेस को आरओसी के साथ रजिस्टर कराना होगा, चाहे तो प्रोप्राइटरशिप फर्म में या फिर लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म में या फिर पार्टनरशिप फर्म में या फिर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में या फिर वन पर्सन कंपनी में। इन पांचों में से आप किसी एक में भी अपने बिजनेस को रजिस्टर करा सकते हो। साथ ही साथ अपने बिजनेस के लिए जीएसटी कंपलसरी हो जाएगा अगर आपका टर्नओवर साल भर में 12 लाख से ऊपर हो जाता है तो। और आपको अपने शॉप के लिए शॉप एस्टेब्लिशमेंट एक्ट के तहत लाइसेंस लेना होगा और साथ ही साथ ट्रेड लाइसेंस लेना होगा। और जो भी बिजनेस के कॉमन डॉक्यूमेंट्स हैं उसको आपको रेडी करना होंगे। इसको आपको रजिस्टर कराना होगा आरओसी के साथ मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर के अंदर में। तो ये हो गई बात लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड। अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पर। हमारा नेक्स्ट स्टेप है प्रमोशन एंड मार्केटिंग। इस बिजनेस की मार्केटिंग और प्रमोशन आप कैसे करोगे जिससे कि आपके बिजनेस की सेल्स हाई हो जाए और आपके बिजनेस की प्रॉफिट भी इंक्रीज हो जाए। कुछ बेसिक टिप्स है जैसे कि विजिटिंग कार्ड और पेम्पलेट को छपवा कर आप अपने लोकल एरिया में डिस्ट्रीब्यूट कराइए, अपने बिजनेस की डिजिटल मार्केटिंग कराइए जिससे कि आप अपने ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर तक इजीली पहुंच सकें। साथ ही साथ जो भी आप अपनी कस्टमर सर्विस प्रोवाइड कर रहे हो उसका एक बाकायदा फुल फ्लेज वीडियो बनाकर अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कीजिए जिससे कि और भी ज़्यादा आपके पास कस्टमर आ जाएंगे। साथ ही साथ आप अपने इस ऑफलाइन सर्विस को ऑनलाइन भी ले जाएं जिससे कि आप अपने एक वेबसाइट को भी मेंटेन करवा सकते हैं जहां पर आपके पास जो भी कस्टमर आएंगे ना उनके लिए अलग से ऑफर होना चाहिए और जो रेगुलर कस्टमर हैं उनके लिए अलग से ऑफर होने चाहिए। तो ये कुछ बेसिक टिप्स थे प्रमोशन मार्केटिंग से रिलेटेड। अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पर। हमारा नेक्स्ट स्टेप है प्रॉफिट इन अ मंथ। देखो इस बिजनेस में जनरली 30 से 50% की मार्जिन होती है और अगर हम 30% की मार्जिन ही मान के चलते हैं और आप एक महीने में लगभग 5 लाख का टर्नओवर करते हो तो इस हिसाब से 30% 5 लाख का होता है 1.5 लाख रुपए, मतलब कि 1,50,000 आप प्रॉफिट गेन करोगे इस बिजनेस से। तो ये हो गई बात प्रॉफिट से रिलेटेड। अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप पर। अब हम बात करते हैं इक्विपमेंट रिक्वायर। इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए आपको कौन-कौन से इक्विपमेंट की जरूरत पड़ेगी। देखो पहले तो वाटर मोटर की जरूरत पड़ेगी जो कि लगभग आएगा 15,000 तक का। सेकंड हैवी ड्यूटी मशीन की जरूरत पड़ेगी जो कि लगभग 10,000 तक आ जाएगा, जो कि प्रेशर बनाने में काम आता है। थर्ड पाइप की जरूरत पड़ेगी लगभग 10 मीटर, वो भी लगभग आ जाएगा 1500 रुपए तक का। सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी जिससे कि आप अपने अकाउंट्स को मेंटेन कर सको, लगभग 10,000। डेस्क की जरूरत पड़ेगी लगभग 5,000। इन्वर्टर की जरूरत पड़ेगी लगभग 10,000। बिल मशीन की जरूरत पड़ेगी लगभग 5,000। सीसीटीवी कैमरा की जरूरत पड़ेगी लगभग 10,000। फैंस की जरूरत पड़ेगी लगभग 9,000। साथ ही साथ आपको लगभग 5 चेयर की जरूरत पड़ेगी लगभग 5,000। तो टोटल मिला जुला कर 80,500 तक का इनिशियल इन्वेस्टमेंट लग सकता है इक्विपमेंट्स में। तो अब हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट रिक्वायर के बारे में। इस बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए आपको कितना इन्वेस्टमेंट लग सकता है। सिक्योरिटी डिपॉजिट पचास हज़ार, रेंट दस हज़ार, डिजिटल मार्केटिंग दस हज़ार, रजिस्ट्रेशन एंड लाइसेंसेस पंद्रह हज़ार, मार्केटिंग कोलेट्रल दस हज़ार, इक्विपमेंट्स अस्सी हज़ार पाँच सौ, सैलरी बीस हज़ार, इलेक्ट्रिसिटी बिल पाँच हज़ार। तो टोटल मिला जुला कर दो लाख पाँच सौ रुपये का इनिशियल इन्वेस्टमेंट लग सकता है इस बिजनेस को एक मीडियम लेवल पर स्टार्ट करने के लिए। अगर आप इस बिज़नेस को स्मॉल लेवल पर या फिर मीडियम लेवल पर स्टार्ट करने वाले हो तो आपको पचास हज़ार से लेकर पाँच लाख तक का इनिशियल इन्वेस्टमेंट लग सकता है। लेकिन अगर आप इस बिज़नेस को बड़े लेवल पर स्टार्ट करने वाले हो तो आपको लगभग पाँच से पंद्रह लाख का इनिशियल इन्वेस्टमेंट लग सकता है। सो thank you everyone. अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
सो thank you, धन्यवाद, हैव अ गुड डे।